महराश का जो विवाद है राजनेतिक माहौल कर्म हो गया है वो डिल्ली पहुचा है और ग्रिह मंत्रालय में इसकी दस्क सुनाई दे रही है आप मेरे पीछे आपर देख सकते ग्रिह मंत्रालय में बीजेपी का जो प्रतिन्दिती मंडल है वो आया है और वहाँ पर इसने मुंबई से आये हैं और हम लोग ने अभी गुरू सचीव के साथ मिटिंग कि एक माया रास्ट्रे की परिस्तिती और मुंबई की खास करके परिस्तिती के गुरू सचीव जी को वाकिफ करना जो एक गुंडागी जी का दैसत भरा वातावरन जो खड़क किया गया है उसके पहला तो हमने बहला जी को महारास्ट्र की परिस्तिती और मुंबई की परिस्तिती के बारे में वाकिफ किया है कि वहां पर जो तरिका दैसत भरा वातावरन है आज पचास साल में में मुंबई में जिन्म हुआ है मुंबई में बड़ा हूँ पचास साल में इसा दैसत बरा की बारे में उनको बताया गया है इसमें जो कुछ भी परिस्टिती में सुधार करना चाहिए कि यह सेंटर के ऑफिसर जाके खुद डिटेक्क करें और उनके फैसला करें प्रतिक्रिया क्या आई है उनके पाथ अभी रिपोर्ट गया है उन्हों ने अपने इसाफ से रिपोर्ट लेना शुरू भी किया है और उन्हों ने आस्वासन दिया है कि जो कुछ भी करना पड़ेगा इस कि लिए वह उसमें जरू स्टेप लगे मंत्री से भी मिलने का क्या लोका कारेक्रम है तो समय आज हमने नहीं लिया है आप देख सकते हैं इस तरीके से जो बीजीपी का प्रतिंद्दी मंडल दल के जो सदसेगण है वह यहां पर आ रहे हैं उन्होंने मुलाकात की यह मांग पत्र है देविंद्ध नविस जो की विपक्ष के नेता हैं उनकी और से अमांग पत्र रखी गई है और इसमें जो सारा सिल्सिलवार तरीके से यह जिक्र किया गया है कि अखिरकार क्या परिस्तितियां थी और किस वजह से यह पूरा का पूरा विवाद पन हुआ और भी लोग हैं आपर आप यहां पर देख सकते हैं कि यह जो बीजीपी के नेता है प्रत्रम अनेदि मंडल और दल के जो जड़स हैं वो आए हैं यहांपर उन्होंने मुलाकात की तो अब दस्तक इसकी सुनाईग दे रही है दिली में और तमाम नेता ग्रियमंत्राले में जहां पर आए हुए हैं इस तरीके से उन्होंने अपनी बात यहां पर रख करती तो इसलिए वह आए इस मांग पत्र के साथ उन्होंने दिखाया और उन्होंने कहा कि जो उनका कारवाई है वह त्वरित कारवाई होनी चाहिए किरीट सुमय्या भी इसमें थे इसके लावाँ बीजेपी के कुछ विधायक भी थे इसके लावाँ बीजेपी के महराश ब पूरे मुद्दे को एक बड़ा राजनितिक स्टंट बनाने के यहां पर कोशिश कर रही है और इस वजह से उनके नेताओं का यह जमावड़ा यहां पर देखा जा सकता है और कुल मिलाकर आने वाले दिनों में भी इसी तरीके से बीजेपी की ओर से हम उनके तमाम नेताओं की मौजूदगी यहां पर दिल्ली में देखेंगे अलग अलग जगहों पर यहां पर देखेंगे आज सरवदली बैठक लाउड स्टीकर के मामने में बुलाई गए थी लेक की जा रही है यह भी साफ तोर पर इस राजनेतिक सरगर्मी से अजाहिर हो रहा है कि कौन विपक्ष किस तरीके से अपने आपकी पोजिशनिंग कर रहा है और सत्ता दल किस तरीके से अपने अपनी जो है वो पोजिशनिंग कर रहा है आप देखेंगे मंत्राले में यहां प के पदालिकारी हैं उनका जमावड़ा यहां पर ग्रिह मंत्राले के सामने यहां पर अलगा हुआ है और आने वाले दिनों में भी इसके इस पूरे प्रक्रण की यहां पर बूद सुनाई देगे हमाई साथ प्रतिनिति मंदल दल के सदस से हैं अधर आप क्या पोजिशन मुंबइ माहानकर पालके मैं सदन का नेता हूँ है और मांग पत्र में किन किन चीजों का जिकर है इस मांग पत्र में जो जी नेताओं के उपर हमले कर रही है अटक कर रही है जेल के अंदर डालने का काम कर रही है और कहीं न कहीं जो कुछ सो कॉल्ड सेकुलर इमेज बनाने के लिए हिंदुओं के उपर अत्याचार वानाचार कर रही है और उसमें पुलिस की भूंका संदिक्द है पुलिस ने कारवा नहीं कर रही है उसके हम लोग केंद्रिय ग्रिय सच्चिव महवदय से अब लोग मिले और मांग किये कि आप एक टीम भेज करके मुंबई और महाराष्ट का सर्वे करके रिपोर्ट मांगानी चाहिए और पेपर है आप में आपके हाथ में कुछ पेपर है क्या है यह हमने एक निवेदन की कॉपी जो डेलीगेशन में लोग सामिल थे उसमें निवेदन की कॉपी हमने उनको दिये और यह यह माननी हमारी विरुदी पक्षन है ता देवंदर फण्वी जी ने पत्र लिखा हुआ है वह हमने उनको दिया और परवाई की मांग कि यह प पहले एप्रियल में सादूओं को उपर मॉब लिचिंग की घटना हो उसके बाद सुसासी की केस हो दिसा सालियन की केस हो मोईत कमभोज जी के उपर हमला हो नाराने जी के उपर जिस तरह से डाला गया उनको जेल के अंदर हो नॉन बेलेबल ऑफेंस था इस तरह से उनका व हुआ है बीजेपी का यह प्रतिन मंडल दल का दल है और साफ तोर पर इस बात की और इशारा करता है कि राजनितिक महौल बाहराश्ट में इन सारे प्रक्ड़ को लेकर गर्म है कैमरा पर सिंग जैपाल रावत के साथ आमित पांडे दिली न्यूज एटिन इंडिया बीजेपी प्रतिन मंडल का दल है सचव से मुलाकात कर बाहर निकल चुकर और आप देख सकते हैं तस्वीरों में किरीट सुमया है बीजेपी के नेता जो पिछले काफी समय से आरोप लगा रहे हैं अलग अलग दलों पे आरोप लगा रहे है रूलिंग पार्टी में जो श जुब विवाद है महराश्ट का राजनेतिक विवाद है वह दिल्ली पहुंच चुका है और शिकायत की रूप में यह पर तिन निराकरन का या फिर इसके समाधान का इनको आश्वासन मिला है और अब सबकी नजरें होगी कि इनकी इनका कदम क्या होगा इसके अलावां सरकार का कें सरकार का क्या कदम होगा कैमरा पसंद जैपाल रावत के साथ अमिद पांडे दिल्दी नियूर्जेट इन इंडिया